है है गाइस वेल्कम बैक तो मैं चैनल है तो काइस आज हम बात करेंगे यह बड़ी प्यारी एक वाइन जिसे कि आप लोग सारे टैंगल हर्ट की नाम से जानते हैं तो इसे स्वीडिश आईवी और पिलो हर्ट से भी जाना जाता है बट इंडिया में मोस्ली हम लोग इसे टै यह हर्ट की शेप की होती है आज जैसे कि थ्रेड में किसी ने हुआँ को ऐसे डाला ओ पॉल्स की तरह ओर टैंगल लिएर एक इं व्याजे रहती है तो यह जाता है तो इसे अ प्लांट है और कोई जादा जो है इसकी कोस्ट भी मेरे को सिर्फ ए 40 रूपिस में मिला तो जादा महँगा भी नहीं होता क्योंकि मेरे को पहले मिल नहीं रहा था तो अभी तो वैसे मेरे को हो गया प्लांट को लाई हुए तो इसमें से मैंने और भी काफी प्लांट बना ली है इसकी ब्रांचे से तो ऑन-laiन मिल रहा था पहले बट ओन-laiन में यह है कि हमें विदाउट पोर्ट मिलता है तो कई बार सम्टाइम्स वह नहीं सर्वाइब करते प्लांट तो इसलिए मेरे को थ अधिन दो ज्यादा बैटर है तो इसकी जो लोगो पहले शनलाइक की बात करेंगे जो इसकी संद्धिया जरूरत वह जासा है इसको संलाइट वैसे नहीं पसंद है इसको आप लोग ब्राइट में रखोगे शेडी एरे में तो यह काफी अच्छे से ग्रोग रहें जब हम नहीं को स्टेली कि और मैंने इसको डाइरक्ट सण लाइट में रखा हुआ है तो इसमें ही इसमें में कोई अबी कलूर प्यार लगता इसलिए मैं रखा था किसमें ऐका शालरत्ता एसमें यह और शालगता आइसमें इसमें बोग तो वैसे आप लोग से ब्राइ लईयte में रखिए तो यह काफी अच्छे गुरों करेगा जरूर्ट नहीं से सनलाइट की अगर हम बात करें इसकी लीप्स की तो बस इसे इंडोर जब भी अगर रख रहे हो तो लाइट और प्रॉपर एयर इसको आनी चाहिए इंडोर भी रखो तो यह नहीं कि आप ने किसी ऐसे एरिय मेरे कदिया जहां पर या तो लाइट ही नहीं है या तो एयर नहीं प्रॉपर वहां पर जा रही है यह विंडो के पास रख लीजिए आप और सॉयल में मैंने इसमें वैल ट्रेंड होनी चाहिए और यह जैसे लिए से बिलोंग करता है तो इसकी जो लीप्स होती है वह काफ भी भी पानी नहीं रुकना जाहिए पॉट में तो इसमें मैंने 40% सिंपल सोयल ली है वह 20% सेंड 20% कंपोज और बाकी की 20 जो है कोकोपीट तो उसे एक तो ऐसी जो सोयल होती है उसे मोईस्चर इसमें बना रहता है तो यह प्लांट अगर नहीं भी दोगे तो काफी दिन त ऊफिए बात करें तो वूटर की बात करें तो वूटर में तो फ्रैंचिस को नहीं के बराभरी वूटर देना है जैसे कि, चेक कर लो अगर आपको लग रहा है, तो उसके बाद इसको देना, अदर विंटर्स में वाटर के कान खराब हो जाता है, अभी इसको वाटर देना, अगर आपको जोड़ते लगे, जो इसकी पोट होता है, वो इसकी ज्यादा बड़ा पोट नहीं है, इसकी जो होगा है, और यह मैंने एक सॉफ ड्रिंग की बॉटल लेकर उसको कट करके प्लांटर बनाया है, तो उसमें यह मैंने लगाई थी, इसमें से कटिंग से लेके प्रफगेट किया था, काफी अच्छे ग्रोगर रहा है यह भी बस जो इसमें वाटर नहीं रहुना चाहिए, त कि रूट रोट की जब प्रॉब्लम आ जाती है, तो फिर प्लांट नहीं बच पाता है, इसलिए मैं बार बर कहते हूं कि अंडर वाटर चलेगा, बट ओवर वाटरिंग कभी भी नहीं करना, किसी भी सकी लेंड को, जब आपको लोगे कि हाँ भी है जुरूर तब भी वाट करना, बाकी प्लांट की तरह इसको रेगुलर रइग नहीं करूं कि इसको कोई ज़्यादा फर्टीलाइजर की जुरूरत नहीं है, कंपोज्ड भी आपको जब लगे थोड़ा सा की भी अधर वाइसे नहीं कि अभी कम कोई फॉल्टिलाइजर की ज्यादा जरूरत हो थी यह काफी अच्छे वैसी ग्रोग करती है तो सनलाइट की यह थी है कि ज़्यादा सनलाइट में रखते हैं तो यह थोड़ा ना लेगी हो जाता है इसकी जो लीव से इनमें जो यह गया पर ब पागेशन कि बात करेंगे तो इसमें कटिंग से ही वी सेम जो कटिंग लेके आप चोटी सी चोटी इसको आप लगा लो जैसे कि यह आपने इतनी लेली इतनी तो इतनी चोटी कटिंग लेके उसकी जो नीचे की थोड़ी लेस New Leafs रटा के रिमॉव कर सिंपल दोड ने में ज्यादा बरदाश नहीं करता यह प्लान तो जब ज्यादा लेगी हो जाए तो विंटर में इसके जो नीचे के लिफ्स भी खरावने स्टाट जाते तब आप लोग प्रोपगेट कर लीजिए इसे अलग से पोट में इसको अगर बचाना चाहते हो लगा के और पोट में लगा यह आप वैसे पोट में लगा सकते हो हैंगिंग जो पोट उसमें जदा अची लगती है चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन टेक क्यों बबाई